नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुनीश देवगन। आज हम आपको एक दिलचस्प स्टोरी दिखाने आए हैं। अभिनंदन पर चुनाव आयोग तो सख्त है, पॉलिटिकल पार्टीज को भी उन्होंने कहा है कि आप अभिनंदन की तस्वीर का इस्तेमाल नहीं कर सकते चुनाव प्रचार में, लेकिन चुनाव प्रचार में देश में तो इस्तेमाल नहीं कर सकते अभिनंदन की तस्वीर का, क्योंकि चुनाव आयोग की सख्ती है। लेकिन सीमा पार पाकिस्तान में क्या किया जाए, क्योंकि पाकिस्तान में इस समय जमकर प्रचार का में फ़ायदा उठाया जा रहा है अभिनंदन का। छोटी से छोटी कंपनी जिसकी बानगी आप देख सकते हैं, एक छोटा सा एक चाय वाला है पाकिस्तान में, चाय के विज्ञापन के फर्जी वीडियो के बाद पाकिस्तान की दुकान में अभिनंदन की फ़ोटो जो छापी गई है उसमें साफ तौर पर लिखा है उर्दू में कि लोगों को अपना दीवाना बना दे ये चाय। पाकिस्तान की एक चाय की दुकान में wingcommanderabhinandan की तस्वीर लगाई गई है। तस्वीर के साथ लिखा है उर्दू में, ऐसी चाय जो दुश्मन को भी दोस्त बनाए। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं किस तरीके से अभिनंदन की तस्वीर का देश में तो चुनाव आयोग ने कहा है कि इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन पाकिस्तान में उस तस्वीर का जम के इस्तेमाल किया जा रहा है और मुनाफे के लिए अभिनंदन का इस्तेमाल कर रहा है पाकिस्तान। तो आप देख सकते हैं क्या उनकी सोच है पाकिस्तानियों की। दोस्तों, पाकिस्तान में एक चाय की कंपनी है तपल दानेदार, ये उसका एक प्रचार है, एडवर्टीजमेंट है 2010 की। लेकिन जैसे ही अभिनंदन ने वहाँ पे पाकिस्तानी सेना ने उनको चाय पिलाई थी, उसका उन्होंने बखूबी इस्तेमाल किया। आ, किसी ने ये वायरल कर दिया फेक वीडियो बनाकर। आप देख सकते हैं ये एडवर्टीजमेंट की कुछ आपको क्लिप्स हम लोग दिखा रहे हैं, पार्ट्स। औरत जो है वो देख रही होती है और उनको नज़र क्या आता है चाय पीते हुए ये। इसके बाद कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में जैसे ही ये फर्जी एडवर्टीजमेंट को वायरल किया, तपल दानेदार कंपनी है, उसके बाद कहते हैं कि अभिनंदन की फ़ोटो सामने आने के बाद उनकी जो सेल्स हैं उनमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हो गई। सेल्स बिल्कुल डाउन थी, कंपनी घाटे में जा रही थी, मुनाफे में आ गई। तो अभिनंदन का इस्तेमाल चुनाव प्रचार में तो नहीं कर पा रही पॉलिटिकल पार्टीज, लेकिन पाकिस्तान की जो कंपनी है वहाँ पर उन्होंने अपने मुनाफे के लिए अभिनंदन का बखूबी इस्तेमाल किया। भले वहाँ पर एक चाय की दुकान चलाने वाला एक छोटा दुकानदार हो या चाय की कंपनी हो, उसका बखूबी इस्तेमाल कर रही है। लेकिन अभिनंदन के ऊपर चुनाव आयोग सख्त हो गया था एक दो दिन पहले से ही। अभिनंदन के ऊपर चुनाव आयोग ने पॉलिटिकल पार्टीज़ को साफ तौर पर निर्देश दिया था कि पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो किसी भी फौजी या अभिनंदन का इस्तेमाल अपने चुनाव प्रचार में नहीं कर सकती। लेकिन चुनाव प्रचार करने वाली पार्टियां कहाँ मानती हैं, नेता कहाँ मानने वाले होते हैं। आज आपको दिखाएं, ऐसा ही देखने को मिला जब चुनाव आयोग ने एक सख्ती बरती जो दिल्ली के एक नेता ओम प्रकाश शर्मा के ऊपर, आप देख सकते हैं।
कि bjp विधायक पर चला चुनाव आयोग का डंडा। ये आप देखिए उनके फेसबुक वॉल से ली गई तस्वीर है जिसमें उन्होंने शेयर कर रखा था अभिनंदन की तस्वीर को, साथ ही साथ modi जी की तस्वीर, अमित शाह की तस्वीर है और खुद ओम प्रकाश शर्मा विधायक bjp. इन्होंने क्या लिख रखा है देखिए, modi जी द्वारा इतने कम समय में बहादुर अभिनंदन को वापस लाना भारत के लिए बहुत बड़ी कूटनीतिक विजय है। ये ऐसा ये सोचते हैं ओम प्रकाश शर्मा। तो चुनाव आयोग को जैसे पता चला दोस्तों, उन्होंने चुनाव आयोग ने इन पे सख्ती बरती और तुरंत इनको ये हटाने का निर्देश दिया गया। तो आप ये तो नेता हैं, नेता कहाँ मानने वाले होते हैं, इसलिए चुनाव आयोग सख्ती बरत रहा है कि किसी भी तरीके से जो अभिनंदन है उनका इस्तेमाल तस्वीरों में ना करें। तो इसी तरह की स्पेशल स्टोरीज़ के लिए आप हमारा चैनल Dilli Tak देखते रहिए, सब्सक्राइब करिए। बहुत बहुत शुक्रिया।